Hey guys, welcome back to another video. तो आप सभी का बहुत बहुत वेलकम है एक एकदम न्यू फ्रेश कमाल एपिसोड में। तो आज आप लोगों के साथ मैं शेयर करने वाला हूँ ford XUV 500। तो सुन के लग रहा है ना मतलब थोड़ा सा शॉकिंग, क्या बोल दिया है मैंने। तो यार अब है ऐसा कुछ, अभी बताता हूँ डिटेल में क्या सीन है। तो आप में से काफ़ी सारे लोगों को पता होगा कि हाँ यार कि मतलब फोर्ड की तरफ से XUV 500 आ रही है। जिनको नहीं पता उनको मैं बता देता हूँ, और जिनको पता उनको थोड़ा डिटेल में जाके बता देता हूँ कि पूरा क्या सिनेरियो रहने वाला है। तो यार देखो सीन ऐसा है कि आप सभी लोगों को पता होगा कि अभी देखो कुछ टाइम पहले टोयोटा और मारुति का कोलैब हुआ, दोनों अपनी कार्स एक दूसरे को शेयर कर रहे हैं, मिलकर नई कार्स पे भी काम कर रहे हैं। सेम सीन यहाँ पे फोर्ड और अपना महिंद्रा ने भी करा। ये इन्होंने 2019 के अंदर एंड में करा था, जिसकी कोई खास न्यूज़ मतलब थी मेरे पास पूरी ऐसी नहीं थी कि जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ थोड़ी डिटेल में हो। तो आज मेरे को थोड़ी डिटेल में न्यूज़ मिली जो आप लोगों के साथ मैं शेयर कर सकता हूँ। और अगर ये कोविड नाइन्टीन नहीं आया होता तो अब तक शायद आप लोगों को इनकी तरफ से आने वाली कार्स का कंसेप्ट भी देखने के लिए मिल चुका होता। सो बेसिकली 2021 में लोग लॉन्च करने वाले थे, तो लेट्स सी अब कब करते हैं। तो अब तो थोड़ा देखो ऑब्वियसली टाइम लगेगा ही लगेगा। तो होने वाला ये है कि यार देखो आपको सभी को पता है कि फोर्ड के पास देखो इको स्पोर्ट के बाद कोई ऐसी कार नहीं है जो कि मतलब 18-19 लाख 20 लाख तक आए, या फिर कोई ऐसी हो जो कि मतलब फोर्ड की एंडेवर से छोटी हो, तो फिर यार फोर्ड इको स्पोर्ट ही आती है। तो बीच में इनको कार चाहिए थी। महिंद्रा ने कोलैब इस वजह से करा है, महिंद्रा के पास आप सभी लोगों को पता है कोई सेडान नहीं है, तो उनका कोलैब करने का ये रीज़न है। और दूसरी बात, इनका कितना कितना कौन सी कंपनी का शेयर रहेगा, तो देखो भाई महिंद्रा का शेयर रहेगा इसके अंदर 51% का और फोर्ड का रहेगा 49% का। तो जो चेयरमैन चूज़ कर सकता है वो ऑप्शन आपको महिंद्रा के पास ही मिलने वाला है, क्योंकि भाई उसका शेयर थोड़ा सा ज़्यादा है 51% का। तो देखो सबसे पहले ये अपनी XUV 500 को देने वाले हैं फोर्ड को। तो फोर्ड इस कार को रीडिज़ाइन करेगा अपने हिसाब से, जो उसे करना होगा वो करेगा। और बाकी इसके अंदर वही आपको 2.2 लीटर का एमॉक डीजल इंजन ऑफर करने वाला है। सेम पावर आउटपुट मिलेगा, same BS6 compliant engine मिलेगा, एक्सटीरियर में चेंजेस मिलेंगे आपको, काफ़ी सारे डिफरेंट चेंज इस कार के अंदर आपको देखने के लिए मिलने वाले हैं। ऐसा नहीं होगा जैसे कि मतलब ग्लांज और बलेनो है मतलब सेम है, लोगो चेंज है, ऐसा कुछ नहीं होगा। कार के ऊपर काफ़ी डीप में जाके, काफ़ी डेप्थ में जाके काम होने वाला है, तो ये एक बहुत बढ़िया बात है। दूसरी चीज़, इनका कोलैब करने से हम लोगों को क्या फ़ायदा होगा, क्योंकि भाई दो कंपनी अगर कोलैब करती है तो कहीं ना कहीं उनका अपना फ़ायदा होता है, तो थोड़ा बहुत 1 या 2% कस्टमर का भी फ़ायदा ज़रूर होता है। तो यार देखो हमारा फ़ायदा ये होने वाला है कि आप सभी लोगों को पता है कि महिंद्रा के पास सेडान नहीं है, तो वो फोर्ड की एस्पायर को लेंगे, वहाँ से अपने पास मतलब उसको एस्पायर को कैरी करने के बाद उसको सेडान के मतलब अंडर बेचेंगे। सब 4 मीटर जो एक सेडान होती है जो कि डिज़ायर वगैरह की राइवल कार है, तो वो उसको वहाँ पे सेल करेंगे। दूसरी चीज़, इनको पा, इनके पास क्या नाम है, महिंद्रा के पास तो देखो सेडान की कमी थी वो पूरी हो जाएगी। फोर्ड के पास बीच में कोई छोटी कार नहीं थी तो वो XUV 500 पूरी कर देगी। अब एक सवाल निकल के यहाँ पे बीच में एक बहुत बड़ा ये आता है कि यार जब एक बात आप लोगों को पता है कि इनके पास सब कॉम्पैक्ट मतलब जो एक मिड साइज SUV वाला सेगमेंट होता है उसमें काफ़ी सारी कार आती है, 5 कार आती हैं जो कि बहुत तगड़ा कॉम्पिटिशन देती हैं, जिसमें कि XUV 300 जैसी कार आ जाती है, या फिर इनकी लगा लो आप फोर्ड की इको स्पोर्ट लगा लो। सवाल ये आता है क्या ये दोनों कार्स आपस में एक्सचेंज करेंगे? तो भाई देखो जो रूमर्स और न्यूज़ निकल के सामने आ रही है उसके मतलब अंतर्गत मुझे ये पता चला है कि जो फोर्ड की इको स्पोर्ट रहेगी उसको महिंद्रा कैरी कर सकता है, फिफ्टी फिफ्टी चांसेस हैं। और अगर उसको महिंद्रा ने फॉर एग्जांपल मान लो कैरी कर लिया, तो कैरी करने के बाद क्या यार महिंद्रा एक ही सेगमेंट की दो कार सेल करेगा? तो यार मुझे चांसेस थोड़े कम लग रहे हैं। Let's see देखो क्या होता है। और अगर बाय the way carry हो जाती है तो देखो उसके बाद का सीन ये रहने वाला है, तो वो अपनी XUV को नेक्स्ट लेवल की जगह देंगे और उसके नीचे फोर्ड इको स्पोर्ट रहेगी। कुछ FEATURES उसके अंदर वो कम रखेंगे XUV के मुकाबले, और वैसे वो ऑब्वियसली FEATURES उसके अंदर काफ़ी कम भी हैं XUV के कंपेरिजन में अगर देखा जाए तो। और बाकी आप सभी लोगों को पता है कि ये इतना टफ सेगमेंट है, इसके अंदर इतनी ज़बरदस्त कार आती है, हर किसी का दिमाग चकरा जाता है कि इन पांच गाड़ियों में से मैं कौन सी लूँ, चाहे वो Hyundai Venue हो, मारुति सुजुकी की विटारा ब्रेजा हो जो अभी हाल ही में आई है, फोर्ड इको स्पोर्ट हो, या फिर अपनी टाटा नेक्सॉन हो, या फिर अपनी mahindra XUV 300 हो। नेक्स्ट सवाल निकल के हमारा सामने ये आता है कि यार देखो कंपनियों ने वो सब कर लिया, मतलब इंटरचेंज वगैरह कर लिया, क्या ये दोनों कंपनी किसी ऐसी कार के ऊपर काम करेंगी जो Hyundai Creta या फिर किया सेल्टोस वाले सेगमेंट में आएगी? क्योंकि अगर आप देखो तो दोनों ही कंपनी के पास ऐसी कोई कार नहीं है जो क्रेटा या फिर किया सेल्टोस को कॉम्पिटिट कर सके। ना ही महिंद्रा के पास है, ना ही फोर्ड के पास है। फोर्ड के पास तो इको स्पोर्ट के बाद देखो कुछ है ही नहीं, सीधा एंडेवर है। महिंद्रा की अगर मैं बात करूँ तो महिंद्रा के पास स्कॉर्पियो है, XUV 500 है, मगर वो दोनों क्रेटा और किया सेल्टोस के साथ कॉम्पिटिट करती नहीं है, दोनों ही अलग सेगमेंट की हो जाती हैं। तो मुझे जहाँ तक लग रहा है, जो कि थोड़े बहुत रूमर्स भी निकल के आए, दोनों कंपनी मिलकर ना एक कार के ऊपर काम करने वाली है जिसको पहले महिंद्रा सेल करेगा, फिर उसके बाद ये फोर्ड के पास जाने वाली है। या हो सकता है कि सेम टाइम पे दोनों पास जाए मगर डिफरेंट नाम से और काफ़ी सारी चेंजेस के साथ दोनों कंपनी उसको लॉन्च करेगी। अब देखते हैं किस कंपनी की वो ज़्यादा सेल होने के चांसेस बनते हैं। तो ये कुछ इन दोनों कंपनी के बीच में जो मतलब कोलैप्स हुआ, ये हुआ, ये इस वजह से हुआ है क्योंकि यार देखो थोड़ी मार्केट में दो तीन नई कार भी आ जाएंगी, एक पहली चीज़। दूसरी बात थोड़े बहुत चेंजेस रहेंगे तो हाँ चलो सही है, वो भी एक बढ़िया बात है। और दोनों ही कंपनीज के पास जो इनका मतलब वीक पॉइंट था, जिस चीज़ पे मतलब ये कंपनियां मुझे लगता है कि मार खाया करती थी, वो इनका भी एक पॉजिटिव पॉइंट बन सकता है। क्योंकि आप लोगों को पता ही है यार देखो फोर्ड को इस चीज़ की, फोर्ड की जो प्रॉब्लम थी ना, बहुत कस्टमर्स की आया करती थी कि आपके पास इको स्पोर्ट के अलावा कोई कार ही नहीं है जिसके ऊपर हम जाना चाहें, क्योंकि एक सेडान है वो भी सब फोर मीटर सेडान है, प्रॉपर सेडान नहीं है। तो और महिंद्रा के पास तो सेडान के नाम पे कुछ है ही नहीं, आप सभी लोगों को पता होगा। वो तो भाई rugged rough and tough SUVs पे ध्यान देते हैं और वही उनकी ज़बरदस्त सेल होती है, चाहे वो XUV 500 हो, 300 हो या फिर मतलब पहाड़ों की रानी अपनी बोलेरो क्यों ना हो। तो वो डिपेंड करता है ना, देखो अपनी अपनी कंपनी की अपनी अपनी थिंकिंग होती है, तो उस हिसाब से दोनों कंपनियों ने कोलैब करा। मुझे लग रहा है कि बहुत बढ़िया काम करा है, जिससे होगा ये कि हमारे लिए एक मतलब एक क्या मतलब अनेक बहुत सारी कार्स हमारे लिए आ जाएंगी, तो काफ़ी बढ़िया एक प्लस पॉइंट रह सकता है ये हम कस्टमर्स के लिए। तो क्या आप लोग मेरी इस बात से अग्री करते हैं? करते हैं तो नीचे लाइक करके COMMENT करके आप लोग अपना ओपिनियन शेयर करना, और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो पता ही है आपको क्या करना है, subscribe कर देना। तो मिलते हैं किसी ऐसी अमेजिंग और किसी वीडियो में, तो तब तक के लिए bye bye, take care and see ya.